अगर चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट किसी कैदी को कोर्ट में आकर गवाही देने के लिए आदेश देता है तो वो क्या कंडीशन हो सकती है जब कोई जेलर उस कैदी को कोर्ट में लाने से मना कर सकता है? आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। बात करेंगे Crpc के section 269 के बारे में। तो जेलर का पहला कर्तव्य तो यही है कि जब उसे चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट का कोई आदेश मिले कि किसी कैदी को उसे कोर्ट में पेश करना है, तो उसका यही कर्तव्य है कि वो उस कैदी को कोर्ट के सामने पेश करे। लेकिन कुछ कंडीशन ऐसी भी होती है जहां पर एक जेलर कोर्ट में उस कैदी को पेश करने से मना कर सकता है, जिसमें कोर्ट के आदेश का उल्लंघन भी नहीं माना जाएगा। आइए जानते हैं वो कंडीशन क्या हो सकती है। हो सकता है वो कैदी इतना ज़्यादा बीमार है या फिर हाथ पांव से इतना लाचार हो चुका है कि वो कहीं भी जाने की कंडीशन में ना हो। दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि वो आरोपी व्यक्ति अभी जुडिशियल कस्टडी में हो, उस पर अभी इनिशियल इन्वेस्टिगेशन चल रही हो, ऐसी कंडीशन में भी उसे कोर्ट में पेश नहीं किया जा सकता। या फिर स्टेट गवर्नमेंट ने Crpc के section 268 के तहत उस कैदी को कोर्ट में ले जाने से मना कर दिया हो। लेकिन अगर कोर्ट और जेल के बीच की दूरी 25 किलोमीटर से कम हो तो इस कंडीशन में उस पर कोई भी रूल लागू नहीं होगा, जेलर उस कैदी को कोर्ट में पेश कर सकता है। तो ये थी इन्फॉर्मेशन Crpc के section 269 की। होप कि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।